हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग ayodhya में जो कल pran pratishtha होने वाला है उसके बारे में समझेंगे कि ayodhya श्री राम मंदिर, प्रभु श्री राम जी का मंदिर जो है किस प्रकार से इम्पोर्टेंट है, उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या है, इसके बारे में समझने वाले हैं। तो ज़रा Video में बने रहें और पूरी समझने का कोशिश करें, और अगर Video अच्छा लगे तो शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तक कर लें, और नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन कर लें ताकि समय से आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलते हैं, समझते हैं इसको। इसको समझने के लिए हम लोग क्या क्या पॉइंट लेंगे। स्थिति, विवाद क्या है, विवाद का कारण क्या है, ऐतिहासिक दृष्टिकोण क्या है इस मंदिर के बारे में, और राजनीतिक परिप्रेक्ष्य क्या है, फैसला सुप्रीम कोर्ट का इसमें, और क्या है निर्माण और pran pratishtha क्या होता है, pran pratishtha क्या होती है, किसके बारे में, इसके बारे में सब कुछ समझने की कोशिश करेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहले स्थिति को देखते हैं। आप खूब अच्छी तरह से समझते हैं कि भारत का मैप है, भारत में ये उत्तर प्रदेश है, भारत में ये उत्तर प्रदेश है, और उत्तर प्रदेश में यहाँ लखनऊ है, लखनऊ के पास बाराबंकी, और बाराबंकी के पास है ayodhya। ayodhya में स्थित है प्रभु श्री राम जी का मंदिर। तो इसकी स्थिति को आप समझते हैं। यहाँ उ-, उत्तर प्रदेश को देखें तो उत्तर प्रदेश में ये लखनऊ है, लखनऊ के पास ये बाराबंकी है, और ये है फैजाबाद और ayodhya। यहाँ पर मंदिर है। इसकी स्थिति को जहाँ पर कल <clears throat> pran pratishtha होने वाला है, ये मंदिर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। इस प्रकार का प्रारूप है मंदिर का। विवाद का कारण क्या है, पहले यही समझ लेते हैं विवाद का कारण क्या है। विवाद का सबसे पहला कारण है मंदिर मस्जिद। विवाद का सबसे पहला कारण है मंदिर मस्जिद। ऐसा माना जाए कि यहाँ माना जाता है यहाँ पर सबसे पहले मस्जिद था बाबरी मस्जिद, और बाबरी मस्जिद को तोड़कर मंदिर का निर्माण किया गया है, उसको विध्वंस करके मंदिर का निर्माण किया गया है। ये विवाद का कारण है। उसके बाद दान का कथित दुरुपयोग, दान का कथित दुरुपयोग भी, यानी कि माना जाता है कि दान जो आ रहा है, दान दक्षिणा आ रहा है मंदिर के लिए, उसमें काफ़ी ज़्यादा भ्रष्टाचार, बहुत चरम पर भ्रष्टाचार हो रहा है, बहुत अधिक संख्या में भ्रष्टाचार हो रहा है। मंदिर का निर्माण में भी भ्रष्टाचार, बहुत सारी समस्याएं हो रही है। इसके बारे में अलग-अलग पॉइंट के बारे हैं जिसके बारे में डिटेल्स में समझेंगे। मंदिर का राजनीतिकरण, राजनीतिकरण किस प्रकार से हो रहा है और भूमि पूजन समारोह पर प्रतिक्रियाएं क्या-क्या है, इसके बारे में समझेंगे। Pran pratishtha आपको पता है कल यानी कि 22 जनवरी 2024 को pran pratishtha होने वाला है। ऐतिहासिक दृष्टिकोण, ऐतिहासिक दृष्टिकोण से अगर इसे हम देखें, ऐसी ऐतिहासिक दृष्टिकोण से अगर इसे हम देखें तो सोलहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में बाबर ने मंदिरों, उत्तर भारत के मंदिरों पर आक्रमण किया था। सोलहवीं शताब्दी में बाबर उत्तर भारत के मंदिरों पर आक्रमण कर रहा था। उसी में से एक मंदिर यहाँ पर था ayodhya में, जिस पर बाबर ने आक्रमण किया। उसके बाद विध्वंस कर दिया, बाबर ने आक्रमण करके मंदिरों को नष्ट कर दिया। और जब नष्ट किया तो उसके कुछ समय बाद मुगल शासकों ने, मुगलों ने वहाँ पर एक मस्जिद का निर्माण कराया और जिसे कहा गया बाबरी मस्जिद। जिसे कहा गया बाबरी मस्जिद। बाबरी मस्जिद का निर्माण हुआ। उसके बाद यहाँ पर मस्जिद का सबसे पहला प्रमाण जो है, यानी कि मस्जिद का पहला रिकॉर्ड सत्रह सौ सड़सठ में मिला था। सत्रह सौ सड़सठ में मस्जिद मस्जिद का पहले प्रमाण मिला था कि यहाँ मस्जिद था। वो एक बुक है डिस्क्रिप्टो इंडिया। डिस्क्रिप्टो इंडिया नाम की एक बुक है। इसी डिस्क्रिप्टो इंडिया में ये मस्जिद होने का प्रमाण मिला था, यानी कि सत्रह सौ सड़सठ में मस्जिद होने का प्रमाण मिला था। ये डिस्क्रिप्टो इंडिया जो है बुक है, इसके लेखक है जोसेफ टिफेंथलर। के लेखक हैं जोसेफ टिफेंथलर। जोसेफ जोसेफ टिफेंथलर के द्वारा रचित ये बुक है डिस्क्रिप्टो इंडिया। और डिस्क्रिप्टो इंडिया में ही इसका मस्जिद का प्रमाण, सबसे पहला प्रमाण मिलता है सत्रह सौ सड़सठ में। इसके, इस बुक के अनुसार मस्जिद का निर्माण रामकोट मंदिर और बेदी को नष्ट करके किया गया था, यानी कि रामकोट रामकोट और बेदी नष्ट करके किया गया था। रामकोट का अर्थ होता है प्रभु श्री राम का किला, प्रभु श्री राम का किला। रामकोट का अर्थ होता है प्रभु श्री राम का किला और बेदी का अर्थ होता है प्रभु श्री राम का जन्म स्थान, प्रभु श्री राम का जन्म स्थान, यानी कि जहां प्रभु श्री राम का किला था, जहां उनका जन्म हुआ था, उसी को नष्ट करके, उसी को तोड़ करके और मस्जिद का निर्माण किया गया था। ऐसा वर्णन मिलता है डिस्क्रिप्टो इंडिया में। और डिस्क्रिप्टो इंडिया जोसेफ स्टेफनर के द्वारा लिखा गया है। और डिस्क्रिप्टो इंडिया के अनुसार मस्जिद का पहला रिकॉर्ड सोलह सौ सॉरी सत्रह सौ सड़सठ में मिला है। धार्मिक हिंसा, धार्मिक हिंसा की पहली घटना अठारह सौ तिरपन में दर्ज की गई थी। इसके मंदिर के संबंध में धार्मिक हिंसा की पहली घटना जो है अठारह सौ तिरपन में दर्ज की गई थी। उसके बाद छुटपुट हिंसा होती रही मंदिर के संबंध में, मस्जिद, मंदिर और मस्जिद के संबंध में घटना होती रही, हिंसा होती रही। उसके बाद अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश सरकार ने सत्रह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद <clears throat> ब्रिटिश भारत का शासन सीधे महारानी इंग्लैंड के, इंग्लैंड के महारानी के हाथों में सीधा चला गया, क्राउन के हाथों में चला गया। तो अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश क्राउन ने यहाँ पर प्रतिबंध लगा दिया था, इस मंदिर पर प्रतिबंध लगा दिया था, यानी कि हिंदुओं को पूजा और अनुष्ठान करने से हिंदुओं को प्रतिबंध लगा दिया।
हिंदुओं पर प्रतिबंध लगा दिया और हिंदुओं पर प्रतिबंध लगा के मस्जिद के बाहर, मस्जिद के बाहर एक मंच स्थापित कर दिया, मस्जिद के बाहर एक मंच स्थापित कर दिया और कहा कि यहाँ हिंदू पूजा कर सकते हैं, अपना पूजा अनुष्ठान जो कुछ भी करना है यहाँ पर कर सकते हैं और वहाँ पर मस्जिद होगा। तो इस प्रकार से हिंदुओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया अठारह सौ अंठावन में। नेक्स्ट, 22 दिसंबर, 22 और 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट, आधुनिक, आधुनिक काल में देखें तो 22 और 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को, 22 और 23 दिसंबर की रात्रि में उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ उनचास में बाईस तेईस दिसंबर की रात्रि को प्रभु श्री राम और माता सीता की मूर्तियां यहाँ पर रख दी गई। यहाँ पर इस मंदिर में प्रभु श्री राम और माता सीता की मूर्ति रख दी और जब मूर्ति रख दी तो भक्तों का तारतम्य लगा रहा, तो भक्त आने जाने लगे और भक्तों का तारतम्य बना रहा। जब भक्त आने लगे तो यहाँ काफी भीड़ होने लगी और जब काफी भीड़ होने लगी तो फिर वही स्थिति आ गई, फिर संघर्ष की स्थिति बनी और जब फिर संघर्ष की स्थिति बनी तो 1950 में, यानी कि इसके कुछ, कुछ ही दिन बाद 1950 में सीआरपीसी 145 लगा दी गई। सरकार ने सीआरपीसी की धारा 145 लगा दी। सीआरपीसी की धारा 145 वहां लगता है। सीआरपीसी की धारा 145 के अनुसार जल अथवा भूमि पर, जल अथवा भूमि, ऐसा जल अथवा भूमि का क्षेत्र जहां विवाद की संभावना होती है वहां पर सीआरपी 145 का लागू कर दी जाती है। यानी कि जहां भूमि अथवा जल से, जहां भूमि अथवा जल के विवाद से शांति भंग होने की संभावना होती है वहां पर CRP 145 criminal procedure code, CrPC का मतलब होता है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, तो सीआरपीसी की धारा 145 लगाई जाती है। तो सीआरपीसी की धारा 145 लगा दी गई और लगाकर इस पर कब्जा कर लिया गया सरकार के द्वारा। सीआरपीसी लगाकर मंदिर पर नियंत्रण करके और हिंदुओं को अनुमति यहाँ मिल गई, हिंदुओं को पूजा करने की अनुमति मिल गई। इसके बाद 1980 के दशक में विश्व हिंदू परिषद, विश्व हिंदू परिषद 1980 के दशक में विश्व हिंदू परिषद एक हिंदूवादी संगठन है विश्व हिंदू परिषद, तो विश्व हिंदू परिषद द्वारा आंदोलन किया गया मूर्ति के लिए, मंदिर के लिए, मंदिर बनाने के लिए यहाँ पर विश्व हिंदू परिषद द्वारा आंदोलन शुरू कर दिया गया और आंदोलन किया गया। उसके बाद विश्व हिंदू परिषद ने इसके लिए धन इकट्ठा करना और ईंट इकट्ठा करना शुरू कर दिया मंदिर बनाने के लिए। जिस ईंट पर श्री राम लिखा हुआ करता था, जिस ईंट पर जय श्री राम लिखा हुआ करता था, तो इस प्रकार के ईंट और धन इकट्ठा वीएचपी ने शुरू करी, यानी विश्व हिंदू परिषद के द्वारा शुरू कर दी गई। जब इस प्रकार के विश्व हिंदू परिषद द्वारा आंदोलन शुरू कर दिए गए, बार बार आंदोलन किए जा रहे थे, तो राजीव गांधी की सरकार ने शिलान्यास की अनुमति दे दी थी यहाँ पर मंदिर का शिलान्यास किया जाए। तो राजीव गांधी की सरकार शिलान्यास की अनुमति दे दी। उस समय गृह मंत्री, राजीव गांधी के गृह मंत्री हुआ करते थे बूटा सिंह, क्योंकि ये सब काम गृह मंत्रालय के अधीन ही आता है। तो उस समय राजीव गांधी प्रधानमंत्री जब थे तो उनके गृह मंत्री होते थे बूटा सिंह। तो बूटा सिंह की बूटा सिंह ने इनको आदेश दे दिया, यानी कि कहें तो राजीव गांधी की सरकार ने शिलान्यास की अनुमति दे दी कि हम मंदिर का शिलान्यास किया दिया जाए। उसके बाद जब मंदिर की शिलान्यास की अनुमति मिल गई सरकार से, तो उत्तर भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार, भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार दोनों ने आपस में सहमति जताई और दोनों ने आपस में आपस में सहमति जताकर सहमति इस बात की जताई कि विवादित क्षेत्र को छोड़कर, जो विवादित क्षेत्र है उस विवादित क्षेत्र को छोड़कर बगल में मंदिर के मंदिर का शिलान्यास किया जाए। विवादित छोड़ क्षेत्र जो है छोड़कर बगल में, उसके बगल में मंदिर का शिलान्यास किया जाए। तो मंदिर का शिलान्यास की अनुमति मिल गई। जब मल यहाँ पर सरकार के द्वारा अनुमति मिल गई तो 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को गर्भगृह का सिंह द्वार स्थापित कर दिया गया, यानी कि सात क्यूबिक फीट का वीएचपी के द्वारा ही सात क्यूबिक फीट का बड़ा सा गड्ढा खोदकर और गर्भगृह का सिंह द्वार, सिंह द्वार का निर्माण कर दिया गया, सिंह द्वार का निर्माण कर दिया। उसके बाद वीएचपी यानी कि विश्व हिंदू परिषद ने मस्जिद से सटी जमीन पर नींव रख दी। जब ये गर्भगृह का सिंह द्वार स्थापित कर दिया गया तो सिंह द्वार स्थापित हो गया, तो अब मंदिर बनाने के लिए नींव रख दी गई। जो मस्जिद से सटी जमीन जो थी, विवादित क्षेत्र जो आता था जिसके अंतर्गत, उस पर नींव रख दी गई। अब ये इस पर मस्जिद से सटी जमीन पर नींव रख दी गई तो ये मामला चला गया कोर्ट में। अब इसे कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। अब ये मामला कोर्ट में चला गया। उसके बाद समय आया छः दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, छः दिसंबर उन्नीस सौ बानवे का समय आया जब वीएचपी यानी कि विश्व हिंदू परिषद और बीजेपी यानी कि भाजपा, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की रैली हुई। इस रैली में लगभग डेढ़ लाख लोग उपस्थित हुए थे। लगभग डेढ़ लाख लोग उपस्थित हुए थे, डेढ़ लाख अधिक बड़ी संख्या थी उस समय। तो लगभग डेढ़ लाख कार्यकर्ता उपस्थित हुए और इतने ज़्यादा कार्यकर्ता जब उपस्थित हुए तो सीआरपी सीआरपीएफ के कंट्रोल से बाहर हो गए और जब सीआरपीएफ के कंट्रोल से बाहर हो गए तो हिंसक हो गए ये कार्यकर्ता, हिंसक हो गए और हिंसक होकर जो है कि मस्जिद पर, मस्जिद को तोड़फोड़ कर दिए और मस्जिद को तोड़ दिए। मस्जिद पर तोड़फोड़ कर शुरू किया और मस्जिद को तोड़ दिया गया। इसी समय छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को मस्जिद को तोड़ दिया गया। जब मस्जिद को तोड़ दिया गया, मस्जिद को विध्वंस कर दिया गया, तो मस्जिद विध्वंस के बाद हिंदू और मुसलमान के बीच हिंसा फैल गई और हिंदू और मुसलमान एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए, दोनों के बीच हिंसा फैल गई, दोनों हिंसा पर उतारू हो गए। उसके बाद ये हिंसा देखते देखते ही ये हिंसा पूरे देश में फैल गई, पूरे देश में फैल गई, क्योंकि पहले से ही माहौल गर्म था वहाँ पर। जब पहले से ही माहौल गर्म था और हिंसा ये अचानक से मस्जिद तोड़ दिया गया तो उस समय ये देश हिंसा पूरे देश में फैल गई और पूरे देश में फैल गई। इसमें लगभग 2000 से अधिक लोगों की जान गई थी इस हिंसा में। ये डाटा वो डाटा है जो पब्लिक किया गया है, जो पब्लिक बताया जाता है, बाकी कितने लोगों की जान गई होगी पता नहीं है। तो 2000 से अधिक लोगों की जान गई, अधिक का मतलब तो बहुत सारे होते हैं, कितना होता है।
इसके बाद 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, यानी कि 6 दिसंबर के बाद 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को, 7 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को न्यूयॉर्क टाइम्स के, न्यूयॉर्क टाइम्स पत्रिका के अनुसार, इसकी रिपोर्ट के अनुसार पाकिस्तान और बांग्लादेश में भी ये हिंसा भड़क गई। ये हिंसा न केवल भारत में रही बल्कि भारत के पड़ोसी देशों के भी में भी चली गई और पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश में भी ये हिंसा भड़क गई। ये हिंसा जब पाकिस्तान में गई, पाकिस्तान में लगभग तीस से अधिक, लगभग तीस से अधिक बड़े मंदिरों पर आक्रमण किया गया। पाकिस्तान में तीस से लगभग तीस से भी अधिक बड़े मंदिरों पर, छोटे मंदिरों को तो छोड़ ही दीजिए, बड़े मंदिरों पर आक्रमण किया गया और आक्रमण करके उन्हें तोड़ फोड़ कर दिया गया। किसी में आगजनी की गई, आग लगा दी गई, किसी को नष्ट कर दिया गया, किसी को लूटा गया। तो इस प्रकार से इतने बड़े मंदिरों को खूब लूटा गया, खूब तोड़ फोड़ किया गया पाकिस्तान में, इसी के बदला में, इसी के बदले में, इसी हिंसा के बदले में। और पाकिस्तान ही नहीं, बांग्लादेश भी शांत नहीं रहा, जिसको हम ही ने आज़ाद कराया था बांग्लादेश को, और बांग्लादेश जो है शांत नहीं रहा, यहाँ भी काफ़ी मंदिरों को तोड़फोड़ की गई। बांग्लादेश में भी काफ़ी मंदिरों में तोड़फोड़ की गई, आगजनी यहाँ पर भी काफ़ी की गई। तो ये दोनों देश प्रभावित रहे इस हिंसा से, यहाँ भी हिंसा का प्रभाव चला गया। ये उसके बाद धीरे धीरे हिंसा शांत हुई, धीरे धीरे माहौल चलता रहा, हिंसा छुट्टी पुट होती रही, धीरे धीरे माहौल शांत होता गया। उसके बाद समय आया पाँच जुलाई 2005। 5 जुलाई 2005 को पाँच आतंकवादियों ने आकर बम विस्फोट कर दिया। पाँच आतंकवादी आए और ayodhya मंदिर पर जो अस्थायी रूप से, जो अस्थायी रूप से बना था, थोड़ा बहुत गर्भगृह था और जो निर्माण वाण हुआ था थोड़ा बहुत, उस अस्थायी रूप से बने मंदिर पर बम विस्फोट कर दिया और बम विस्फोट करके कर दिया। इसमें काफ़ी लोगों का हताहत भी हुआ, दो तीन लोग नागरिक भी मारे गए, सुरक्षाकर्मी जो सीआरपीएफ के सुरक्षाकर्मी थे उनमें भी कई लोगों की जान तो नहीं गई लेकिन कई लोग घायल हुए। उसके बाद सीआरपीएफ ने जट डट कर इसका मुकाबला किया और पांचों के पांचों सभी आतंकवादियों को मार दिया। सीआरपीएफ ने सभी आतंकवादियों को मार दिया। सीआरपीएफ ने सभी आतंकवादियों को मार दिया। एएसआई है एक आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, यानी कि भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण, ये बोलते हैं भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण जो है खुदाई उदाई का काम यहीं सब करता है पूरे देश भर में, खुदाई का काम इत्यादि जो कुछ भी होता है, जैसे सिंधु सभ्यता में खुदाई के जो अवशेष जो मिलते रहते हैं या कहीं भी खुदाई के अवशेष मिलते हैं, ये सब काम पुरातत्व का काम यहीं देखता है, यही संस्था देखता है। इसे शॉर्टकट में एएसआई बोलते हैं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ये उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर से खुदाई के पर रिसर्च कर रहा था और उन्नीस सौ अठहत्तर से लेकर ये संस्था रिसर्च कर रही थी और उन्नीस सौ अठहत्तर से लेकर 2003 तक खुदाई करके और इस पर रिसर्च करती रही। उसके बाद इसने रिपोर्ट जब दिया तो हिंदू इसने रिपोर्ट दिया कि हिंदू मंदिर के अवशेष यहाँ पाए गए हैं, शिवलिंग, पूजा के सामान इत्यादि बहुत चीज़ जो हिंदू मंदिर के अवशेष होते हैं, तो हिंदू मंदिर मंदिर के अवशेष यहाँ पर पाए गए हैं इस मंदिर के मस्जिद के नीचे। यानी कि जहाँ पर बाबरी मस्जिद थी, जो बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया था, उस वहाँ वहाँ पहले इसका मतलब कि हिंदू मंदिर के अवशेष पाए गए, यानी कि पहले हिंदू मंदिर कोई था। उस समय ये भी बात है कि उस समय पुरातात्विक थे, यानी कि इसके जो हेड थे, एएसआई के जो हेड थे पुरातात्विक, वो थे के के मोहम्मद, यानी कि मुस्लिम थे, के के मोहम्मद थे। उसके बाद 2019 में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और एएसआई के इसी एएसआई के इसी रिपोर्ट को साक्ष्य माना गया। एएसआई के इसी रिपोर्ट को साक्ष्य माना गया इस फैसले में, और फैसले में साक्ष्य मान करके फैसला सुनाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि जहां पर मस्जिद तोड़ा गया वहां पर ram mandir का निर्माण हो। दो दो निर्णय आए, एक ram mandir का वहां निर्माण हो तथा मस्जिद के लिए अलग से जगह दी जाए, तथा सरकार को आदेश दिए कि मस्जिद से मस्जिद के लिए अलग से जगह मिले, मस्जिद के लिए अलग से जगह हो। तो इस प्रकार से पाँच फरवरी 2020 पाँच फरवरी 2020 को संसद में घोषणा कर दी गई और संसद में घोषणा करके मंदिर निर्माण की योजना को सरकार द्वारा स्वीकार किया गया। और जिस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि सरकार इस <clears throat> सरकार मंदिर के लिए ट्रस्ट का निर्माण करेगी, तो सरकार सरकार ने मंदिर के निर्माण की योजना स्वीकार की और एक श्री राम जन्म श्री राम ट्रस्ट, मंदिर निर्माण ट्रस्ट, श्री राम मंदिर निर्माण ट्रस्ट का निर्माण कर दिया। इस ट्रस्ट को राम प्रभु श्री राम के मंदिर का निर्माण की जिम्मेदारी दे सौंप दी गई। ये ट्रस्ट निर्माण मंदिर का निर्माण करेगा और सात फरवरी 2022 को 22 नई मस्जिद बनाने के लिए पाँच एकड़ जमीन पाँच एकड़ जमीन आवंटित कर दी गई मस्जिद बनाने के लिए। धनीपुर में धनीपुर में ये जमीन दी गई और धनीपुर वहीं बगल में ही थोड़ी सी दूरी पर है धन धनीपुर। नेक्स्ट देखते हैं इसके वास्तुकार। वास्तुकार और इसकी डिजाइन के लिए संबंध में अहमदाबाद के सोमपुरा परिवार के द्वारा इसका डिजाइन तैयार किया जा रहा है। सोमपुरा परिवार, सोमपुरा परिवार जो है अहमदाबाद का परिवार है सोमपुरा परिवार। ये सोमपुरा परिवार ऐसा है जिसकी पंद्रह पीढ़ियां, जिसकी पंद्रह पीढ़ियां।
जिसकी पंद्रह पीढ़ियाँ, इस सोमपुरा परिवार की पंद्रह पीढ़ियाँ जो है इसी क्षेत्र में काम कर रही है, डिजाइन के क्षेत्र में, यानी कि वास्तुकला के क्षेत्र में ही काम कर रही है, वास्तुकार ही है पंद्रह पीढ़ी, यानी कि दादा परदादा लकड़ दादा छकड़ दादा मकड़ दादा ककड़ दादा जो कुछ भी होते हैं जितने, यानी कि पंद्रह पीढ़ियों तक इसी के क्षेत्र में, वास्तुकला के क्षेत्र में ही काम कर रही हैं। और ये परिवार दुनिया भर में, दुनिया भर में सौ से अधिक, सौ से अधिक बड़े मंदिरों का वास्तुकला कर चुका है, बड़े मंदिरों को डिजाइन तैयार कर चुका है, बड़े मंदिर बनवा चुका है। छोटे मंदिर की बात नहीं है, बड़े मंदिर की बात है। तो सौ से दुनिया भर में सौ से अधिक बड़े मंदिरों का डिजाइन तैयार कर चुका है, वास्तुकला कर चुका है ये परिवार। इसी परिवार को, अहमदाबाद के सोमपुरा परिवार को ही इस राम मंदिर का डिजाइन का काम दिया गया है। ये नागर शैली में बनेगा। उत्तर भारत के सभी मंदिर नागर शैली में ही होते हैं, दक्षिण भारत के मंदिर द्रविड़ शैली में होते हैं। दक्षिण से द्रविड़, उत्तर से नागर। तो नागर शैली में, अब नागर शैली और द्रविड़ शैली में अंतर क्या है वो अलग टॉपिक है, अलग विषय हो जाएगा, तो वहाँ यहाँ बात नहीं करेंगे उसकी। इसके मुख्य वास्तुकार हैं चंद्रकांत सोमपुरा, वहीं सोमपुरा परिवार वाले ही, सोमपुरा परिवार वाले हैं, इनका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा। इस मंदिर का लंबाई है तीन सौ, लंबाई होगी तीन सौ अस्सी फीट, चौड़ाई होगी दो सौ, चौड़ाई होगी दो सौ पचास फीट और ऊंचाई होगी एक सौ इकसठ फीट। इतना इस मंदिर का निर्माण होगा। मंदिर ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मंदिर होगा, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मंदिर होगा, जिसमें तीन सौ छाछठ स्तंभ यानी कि तीन सौ छाछठ कॉलम होंगे और प्रत्येक कॉलम में सोलह मूर्तियां होंगी, जिसमें शिव के दशावतार तथा चौसठ योनि योगिनियां, शिव के दशावतार तथा चौसठ योगिनियां और देवी सरस्वती के बारह अवतार शामिल होंगे इसमें, प्रत्येक इसमें तीन सौ छाछठ कॉलम में। सीढ़ियों की चौड़ाई जो है सोलह फीट होगी और बलुआ पत्थर जो है राजस्थान से मंगाया जाएगा। इसमें लोहे का प्रयोग नहीं होगा, इसमें लगभग दस हजार तांबे की सीटों का प्रयोग किया जाएगा, इसमें लोहे का प्रयोग नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट देवता की बात करें तो आपको खूब अच्छी तरह से पता है कि Ramlala का मंदिर है और Ramlala को विष्णु का अवतार माना जाता है और ये कहाँ से लिया गया है? रामायण से लिया गया है, रामायण महाकाव्य से लिया गया है। रामायण और महाभारत दोनों महाकाव्य हैं, तो ये Ramlala विष्णु के अवतार हैं और ये रामायण से लिया गया है इस बात को। Ramlala की जो पोशाक जो है बनाई गई है, उस पोशाक को भागवत प्रसाद और शंकर लाल, ये दोनों दर्जी हैं, ये दोनों टेलर हैं, दर्जी हैं, तो इन दोनों ने भागवत प्रसाद और शंकर लाल ने Ramlala की पोशाक का निर्माण किया है, बनाई है। pran pratishtha के बारे में बात करें तो आपको खूब अच्छी तरह से पता है कि 22 जनवरी को यानी कि कल इसका pran pratishtha होने वाला है। pran pratishtha का क्या मतलब है? प्राण का मतलब कि जीवन, प्राण का मतलब खूब अच्छी तरह से आप जानते हैं जीवन, और प्रतिष्ठा मतलब स्थापित कर देना, जीवन स्थापित कर देना, यानी कि किसी वस्तु में प्राण स्थापित कर देना। तो किसका प्राण स्थापित करेगा? प्रभु श्री राम का, यानी कि प्रभु श्री राम की मूर्ति में प्रभु श्री राम का प्राण स्थापित कर देना, ये होता कहलाएगा pran pratishtha. अब जहाँ जहाँ विश्व के कण-कण में प्रभु श्री राम है, जहाँ विश्व के कण-कण में प्रभु श्री राम है, वहाँ पर प्रभु श्री राम के एक मूर्ति में प्रभु श्री राम का प्राण प्रतिष्ठापन किया जाएगा, प्राण स्थापित किया जाएगा। किस प्रकार से किया जाएगा मुझे तो नहीं आइडिया है। जनवरी 2024 में गर्भगृह सहित मंदिर का प्रथम तल तैयार किया गया। जनवरी दो जनवरी 2024 तक गर्भगृह सहित मंदिर का प्रथम तल तक सब तैयार कर दिया गया। 15 जनवरी यानी कि मकर संक्रांति से विभिन्न कार्यक्रम शुरू कर दिए गए। मकर संक्रांति के दिन से विभिन्न कार्यक्रम शुरू हो गए और 22 जनवरी को pran pratishtha pran pratishtha होना सुनिश्चित कर लिया गया। इसके लिए pran pratishtha के लिए भारत उत्तर प्रदेश सरकार ने 100 करोड़ रुपए का अनुदान किया है, 100 करोड़ रुपए का। कई राज्यों के स्कूलों में छुट्टी घोषित की गई है। जितने भी अधिकांशतः भाजपा शासित राज्य हैं उनमें छुट्टी घोषित की गई है। 22 जनवरी को सभी अपने घरों में दिए जलाएं, ऐसा मोदी ने रिक्वेस्ट किया है भारत की जनता से। ऐसा नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मोदी जी ने आग्रह किया है कि 22 जनवरी को pran pratishtha के समय सभी लोग अपने घर में दिए जलाएं। इन्होंने तो <laughs> प्रधानमंत्री जी ने कोरोना में भी दिया जलवाया था, आपको याद होगा, मोमबत्ती जलवाए थे और थाली भी पिटवाए थे। तो आप भी दिया जला, उस दिन भी, कल भी दिया जला लीजिएगा, 22 जनवरी को भी क्या करना है, थाली तो कह नहीं कहे हैं तो थाली मत पीटिएगा। दान घोटाला विवाद किस बात का है? वो तो काम एक, एक तो सबसे बड़ा विवाद था मंदिर और मस्जिद का विवाद, उसको तो ऐतिहासिक दृष्टि से हमने बता दिया किस प्रकार से ऐतिहासिक दृष्टि उसकी रही मंदिर और मस्जिद, मस्जिद और मंदिर की। अब और क्या विवाद है इसके बाद, फिर क्या विवाद है इसके बाद? विवाद है दान घोटाला के संबंध में, कई विवाद हैं दान घोटाला के संबंध में। 2015 में विश्व हिंदू सभा, हिंदू महासभा, हिंदू महासभा एक हिंदुत्ववादी संगठन है, तो हिंदू महासभा ने विश्व हिंदू परिषद पर 1400 करोड़ रुपए के घोटाला करने का आरोप लगाया था। विश्व हिंदू महासभा ने विश्व हिंदू परिषद पर, जो इसके लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार है, उस पर 1400 करोड़ रुपए का घोटाला का आरोप लगाया था। 2019 में निर्मोही अखाड़ा, इसने भी विश्व हिंदू परिषद पर चौदह सौ रुपये, चौदह सौ करोड़ रुपए का घोटाला का आरोप लगा दिया। इन आरोपों के बाद मौद्रिक खातों को डिजिटलीकरण करने के लिए, ताकि डिजिटल हो जाए तो घोटाला कम हो पाए, तो डिजिटलीकरण करने के लिए TCS, Tata consultancy services, Tata consultancy services, TCS यानी कि टाटा की एक ब्रांच है, तो टीसीएस को आगे लाया गया, टीसीएस को इंटरफेयर किया, टीसीएस ने इंटरफेयर किया इसमें, क्यों? मौद्रिक खातों को डिजिटल करने के लिए।
तो ये सबसे विवाद का एक कारण ये रहा, दान घोटाला। दूसरा कारण विवाद का क्या रहा? प्रमुख कार्यकर्ताओं को किनारे करना। प्रमुख कार्यकर्ताओं को किनारे करना का मतलब कि 2017 में हिंदू महासभा ने ram mandir पर कब्जा करने हेतु भाजपा, बजरंग दल और अन्य संगठनों की आलोचना की। हिंदू महासभा ने कहा कि भाजपा, बजरंग दल और अन्य जो संगठन है, हिंदुवादी संगठन है, हालाँकि ये भी हिंदुवादी संगठन ही है हिंदू महासभा, तो इन्होंने बताया कि भाजपा, बजरंग दल और अन्य संगठन जो हैं ram mandir पर कब्जा करना चाहते हैं और ram mandir पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग। 2020 में हिंदू महासभा के राष्ट्रीय प्रवक्ता थे प्रमोद जोशी। हिंदू महासभा के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रमोद जोशी प्रमोद जोशी ने कहा कि जो भूमि पूजन हुआ है, जो भूमि पूजन हुआ है जिसमें नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री जी ने भूमि पूजन किया है, तो उसमें भूमि पूजन में प्रधानमंत्री को जी को जाने की आवश्यकता नहीं है और प्रधानमंत्री जी जा करके इस पर कब्जा करने का एक संकेत ही है और कुछ नहीं है, वो कब्जा करने का एक संकेत ही दे रहे हैं ram mandir पर। इस प्रकार से प्रमुख कार्यकर्ताओं को दरकिनार करना, यानी कि कुछ जैसे हिंदू महासभा के कुछ कार्यकर्ताओं को दरकिनार करना, तो इस प्रकार के विवाद इसमें है। और विवाद क्या है, इसलिए विवाद खड़े हो रहे हैं। मंदिर का निर्माण, इस ये भी एक विवाद खड़ा हो रहा है कि कई हिंदुत्ववादी संगठनों ने उन्होंने मंदिर का डिजाइन और मुसलमानों की भागीदारी पर सवाल किया है। यानी कि मंदिर का डिजाइन के लिए, जैसे जैसे डिजाइन, मंदिर के डिजाइन के लिए और मुसलमानों की भागीदारी के लिए, डिजाइन के लिए अगर मुसलमान इन, इनका मानना है, जो ऐसा कह रहे हैं, जो भी हिंदुत्ववादी संगठन, कई हिंदुत्ववादी संगठन कह रहे हैं, तो जो भी ऐसा कह रहे हैं उनका मानना है कि यह प्रभु श्री राम का मंदिर एक हिंदू मंदिर है और हिंदू मंदिर में अगर डिजाइनर, अगर डिजाइन देने वाले, अगर वास्तुकार जो होंगे, अगर मुस्लिम होंगे तो वो इस जो है कि वो मस्जिद का एक ढांचा उसमें डाल दिया करेंगे, तो मस्जिद का एक प्रारूप उसमें छोड़ देंगे। इसलिए मस्जिद का प्रारूप न छोड़ दें, इसके लिए ज़रूरी है कि मुसलमान इसमें डिजाइनर न हो पाए, सिर्फ और सिर्फ हिंदू ही इसमें रहें। तो इसलिए मस्जिद मस्जिद मंदिर के डिजाइन के संबंध में भी इस प्रकार का सवाल उठ रहे हैं कि अगर मुस्लिम रहेंगे तो अपना मस्जिद का ढांचा उसमें छोड़ देंगे, यानी कि धर्मवाद जरूर करेंगे, उनके भीतर धर्मवाद भरा होगा, ऐसा माना जा रहा है। तो इसके बारे में ट्रस्ट के महासचिव थे चंपत राय, ट्रस्ट के जो राम मंदिर ट्रस्ट है उसके महासचिव हैं चंपत राय। चंपत राय ने जवाब दिया, मंदिर के डिजाइन के लिए विशेषज्ञों की जरूरत है और विशेषज्ञों के द्वारा ही मंदिर का डिजाइन किया जा रहा है। वो धर्म चाहे उनका कुछ भी हो, लेकिन मंदिर के लिए वो विशेषज्ञ हैं, तो मंदिर के विशेषज्ञ को के द्वारा ही डिजाइन तैयार कराया जाए, तो इसमें धर्म कोई महत्वपूर्ण मायने नहीं रखता है। इस प्रकार के भी कुछ विवाद हैं। अगला विवाद है भूमि पूजन संबंधी, भूमि पूजन समारोह पर प्रतिक्रियाएं, यानी कि कुछ पुजारियों और धार्मिक नेताओं की शिकायत है कि भूमि पूजन अच्छे से नहीं हुआ, पहली बात। दूसरी बात, नरेंद्र मोदी जी को भूमि पूजन नहीं करना चाहिए था, देश के प्रधानमंत्री हैं, वो सबके प्रधानमंत्री हैं तो उनको भूमि पूजन नहीं करना चाहिए था। इस प्रकार से पाँच अगस्त को जो भूमि पूजन किया गया, पाँच अगस्त को शुभ तिथि नहीं थी, अच्छी अच्छा दिन नहीं था। उचित अनुष्ठान का पालन नहीं किया गया, यानी कि जिस प्रकार से अच्छे से उचित रूप से धार्मिक पूजन होता है तो उस प्रकार से धार्मिक पूजन नहीं हुआ है, उचित प्रकार से अनुष्ठान नहीं हुआ है। हवन नहीं किया गया है, कुछ का यह भी कहना है कि हवन नहीं किया गया, हवन इसमें नहीं किया गया था तो हवन करना जरूरी था। एक सांसद है अरुंधति राय, जो कांग्रेस के सांसद है, उन्होंने कहा कि पाँच अगस्त जो डेट लिया गया है वो जम्मू कश्मीर के सालगिरह को का की याद दिला रहा है और सालगिरह की याद दिलाते हुए इन्होंने पाँच अगस्त का डेट लिया है। तो इस प्रकार से बहुत सारे विवाद खड़े हो रहे हैं। इस प्रकार से मंदिर का राजनीतिकरण, कुछ संगठन कुछ संगठन तथा विरोधी दल जो है, जो कि राजनीतिक विरोधी दल हैं, उस सब का मानना यह है कि भाजपा इस मंदिर का राजनीतिकरण कर रही है, इस मंदिर को का निर्माण करके अपने लिए राजनीतिक फायदे पहुंचा रही है, क्योंकि ये लोकसभा चुनाव 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इसका निर्माण करके, इसका प्राण प्रतिष्ठापन करके और प्राण प्रतिष्ठापन करके इस प्रकार का समारोह करके मंदिर का निर्माण के, के मंदिर के राजनीतिकरण का लाभ ले रही है और मंदिर कर मंदिर का राजनीतिकरण कर रही है, जो कि नहीं होना चाहिए था। तो इस प्रकार के विवाद सभी खड़े हो रहे हैं। तो इस विवादों में आपकी क्या राय है? कौन सा विवाद सही है, कौन सा विवाद गलत है? ये हमारे कमेंट्स में कमेंट बॉक्स में आंसर दें। आपको जो भी लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और Video अच्छा लगा तो शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक तो कर लें। धन्यवाद।